नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि Helmex Suspension का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, Helmex Suspension को बच्चों को कैसे देना चाहिए और Helmex Suspension की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि Helmex Suspension को बच्चों को देते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। हेलमैक्स एक ब्रांड नेम है। Helmex Suspension के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अल्बेंडाजोल होता है। Helmex Suspension का उपयोग बच्चों के पेट में कीड़ों को मारने के लिए किया जाता है। Helmex Suspension पेट में कीड़ों को मारकर और स्टूल के जरिए पेट के कीड़ों को शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है। पेट में कीड़ों की समस्या सबसे अधिक बच्चों में होती है। बच्चों के पेट में कीड़े होना एक सामान्य बात है, लेकिन पेट में कीड़े बड़ों को भी या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकते हैं। पेट के कीड़े जीवित रहने के लिए भोजन से ग्लूकोज, विटामिन्स, मिनरल्स और एनर्जी सोख लेते हैं और पेट में कीड़े होने पर बच्चे को खाया पिया अच्छी तरह से नहीं लगता है, जिसकी वजह से शरीर में कमजोरी होना, वजन का कम होना, पेट में दर्द होना और भूख कम लगना आदि लक्षण पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा शरीर में थकान रहना, लगातार कब्ज की समस्या रहना, खाना खाने के तुरंत बाद मल के लिए जाना, पेट में गैस बनना और दस्त होना आदि लक्षण भी पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं। बच्चों के पेट में कीड़े होने पर बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है। पेट में कीड़ों की जांच करने के लिए डॉक्टर स्टूल टेस्ट करवा सकता है। स्टूल टेस्ट की मदद से यह आसानी से पता लगाया जा सकता है कि पेट में कीड़ों की समस्या है या नहीं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर बच्चों में Helmex Suspension की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट बच्चों में Helmex Suspension की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, सिरदर्द होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, भूख कम होना और त्वचा पर खुजली होना आदि साइड इफेक्ट्स Helmex Suspension की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि Helmex Suspension को बच्चों को कैसे देना रिकमेंडेड होता है। Helmex Suspension को फैटी भोजन करने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। फैटी भोजन का मतलब है कि जिसमें फैट का लेवल ज्यादा हो, जैसे दूध, घी, अंडे आदि। आमतौर पर एक साल से लेकर दो साल तक के बच्चों को डॉक्टर पाँच मिलीलीटर Helmex Suspension को केवल एक ही बार ही बच्चे को देने की सलाह देते हैं और दो साल से लेकर बारह साल तक के बच्चों को डॉक्टर दस मिलीलीटर Helmex Suspension को केवल एक ही बार ही बच्चे को देने की सलाह देते हैं। पेट में कीड़ों की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर डॉक्टर दो सप्ताह बाद Helmex Suspension को दोबारा भी देने की सलाह दे सकता है। Helmex Suspension की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ बच्चों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि Helmex Suspension को बच्चों को देते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और शरीर में खून की कमी बहुत ज्यादा होने पर Helmex Suspension को बच्चे को देना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना Helmex Suspension को बच्चे को नहीं देना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Helmex Suspension से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।